हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं Rajasthan Patrika newspaper Jaipur edition 19 अक्टूबर। तो बने रहिए इस वीडियो में साथ अंत तक। There is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। पेज नंबर पर बात की जा रही है, ये कोविड नाइन्टीन को लेकर के बात की जा रही है कि यहाँ पे बोला जा रहा है पीक अभी जो समय है वो निकल गया है और फरवरी तक हम काबू कर पाएंगे कोरोना को। तो ये गवर्नमेंट यहाँ पे बता रही है, न्यूज़ ये कवर की गई है, सरकार का दावा है ऐसा। लेकिन फिर भी मेरी गुजारिश ये है कि आप अपनी प्रिकॉशन ज़रूर लीजिएगा जब तक कि इसकी वैक्सीन नहीं आ जाती है, क्योंकि अभी इसकी कोई दवाई नहीं है इसको ट्रीट करने के लिए। बस ठीक है, कुछ ना कुछ चीज़ें काम कर रही हैं, उससे लोग ठीक हो रहे हैं, उनकी इम्यूनिटी कुछ ऐसी है, तो वो सारी की सारी चीज़ें हैं। ये यहाँ पे ग्राफ बता रहे हैं, देख सकते हैं आप कि 16 सितंबर को सत्तानवे हज़ार आठ सौ साठ एक दिन में केस आ रहे थे, जो कि अभी ड्रॉप हो गए हैं 17 अक्टूबर को इकसठ हज़ार आठ सौ तिरानवे। तो इस प्रकार से ये डेटा बता रहे हैं यहाँ पे। लेकिन फिर भी आपको एहतियात बरतना है अपनी और अपने जो परिवारजन है उनकी सबकी सेफ्टी आपकी जिम्मेदारी है और आप प्रिकॉशंस लेते रहिएगा। तो ये एक न्यूज़ है जो मैं मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए। इसमें एक और चीज़ें बता रहे हैं कि कोरोना जो है मैदानी भागों में कम प्रभाव डाला उसने, समुद्री एरिया में चौगुना भारी है, यानी कि उसने आ, मतलब चार गुना लोगों को प्रभावित किया है। जो समुद्री एरियाज है अपने नौ राज्य जो है भारत के अंदर, वहाँ पे लोग ज़्यादा प्रभावित हुए हैं, जैसे कि मुंबई का आपको पता होगा, तमिलनाडु का पता होगा आपको। तो इस प्रकार से कुछ चीज़ें बताई गई हैं इसके अंदर। तो देखते हैं आगे और कुछ नीचे। पेज नंबर दो पे बात की जा रही है एनवायरनमेंट वाइल्ड लाइफ संबंधी न्यूज़ है यहाँ पे ये। तो ये क्या न्यूज़ है? नाहरगढ़ जैविक उद्यान, नाहरगढ़ जैविक उद्यान के अंदर कैलाश मृत मिला है। कैलाश कौन है? ये एक बा एक शेर है, यानी लायन। इसको जोधपुर से लाया गया था एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत, तो इसका नाम है कैलाश। अब मैं आपको कैलाश संबंधी एक न्यूज़ बता देता हूँ, Rajasthan के संबंध में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कैलाश सांखला जी बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी Rajasthan के हैं, इनको टाइगर मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है कैलाश सांखला जी को। ये प्रश्न पूछा भी गया है पहले। तो कैलाश सांखला जी जब प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था 1973 में सबसे पहले, उस समय पहले निदेशक बनाया गया था इस प्रोजेक्ट के कैलाश सांखला जी को। ये इंदिरा गांधी के बहुत ही खास व्यक्ति थे, इनको पद्मश्री भी मिल चुका है कैलाश सांखला जी को, तो इसलिए टाइगर मैन भी बोला जाता है। इनका जन्म जोधपुर जिला के अंदर हुआ था। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कैलाश जी से संबंधी, और ये नाम भी आप याद रखिएगा। नाहरगढ़ जैविक उद्यान में ये जो शेर है ये अभी मृत मिला है, मतलब इसकी मौत हो गई है। ये जांच में पता लगा है ये कि कुछ घूमते घूमते मतलब शाम को ये बात निकल के आई जब उसकी तबीयत थोड़ी बिगड़ गई कि इसकी मौत हो गई इसमें। तो आपको नाम जरूर याद रखना है इस शेर, इस शेर का, इसका नाम है कैलाश, और नाहरगढ़ जैविक उद्यान के अंदर इसकी मृत्यु हुई है। नाहरगढ़ जैविक उद्यान जयपुर के अंदर स्थित है और जोधपुर से इसे लाया गया था। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है सारे के सारे। पेज नंबर टू पे बात की जा रही है उज्ज्वला योजना संबंधी न्यूज़ है यहाँ पे ये।
तो न्यूज़ क्या बताई जा रही है यहाँ पे, प्रदेश में उज्ज्वला योजना के 60 लाख लाभार्थी हैं, केवल 16 लाख लोगों ने गरीबों गरीबों ने लिए तीन निःशुल्क रसोई गैस सिलेंडर, यानी तीन निःशुल्क गैस रसोई के सिलेंडर लिए, उसके बाद उन्होंने नहीं लिए हैं। तो ये कुछ यहाँ पर चर्चा की जा रही है, देख लेते हैं एक नज़र एक नज़र डाल देते हैं इस, इस उज्ज्वला योजना पे। 2016 में प्रारंभ की थी, petroleum and natural gas ministry के तहत ये आती है, ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। शुरुआत में जब 2016 में स्टार्ट की गई तो 5 करोड़ लोगों को टारगेट किया गया था बीपीएल परिवारों को, लेकिन वर्तमान में ये 8 करोड़ हो गई संख्या, इसमें 3 करोड़ का इजाफा कर दिया गया है, तो वर्तमान में ये संख्या 8 करोड़ हो गई है। इसका उद्देश्य है क्लीन कुकिंग मिले, क्लीन कुकिंग फ्यूल मिले, यानी कि जो इसका उद्देश्य ये है कि लोग चूल्हे चकारी पर जो अपना काम करते थे उनकी आंखें खराब होती थी, फेफड़े खराब होते थे उनके, तो उसके लिए ये करना चाह रहे हैं कि उनकी क्लीन कुकिंग में फ्यूल मिल जाए और इससे उनकी लाइफ जो है वो भी गुणवत्तापूर्ण उनके उसमें बदलाव हो, यानी कि लिविंग स्टैंडर्ड जो है उनका लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा हो जाए, इसलिए ये प्रोग्राम लाया गया उज्ज्वला योजना। तो इसका आपको ऑब्जेक्टिव भी थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए दिमाग के अंदर, क्योंकि कभी ऐसा मेंस में राइटिंग लिखने को आती है, RAS मेंस जैसे जो भी एग्जाम है, तो वहाँ पे एक आप अच्छा आंसर लिख सकते हैं। पेज नंबर तीन पे बात की जा रही है, जोधपुर के अंदर अचानक से बारिश हो गई है, तो उसको बताया गया है यहाँ पे कुमुलो निम्बस। कुमुलो निम्बस बादल क्या होता है, जोधपुर में बरसा है कुमुलो निम्बस बादल, तो ये क्या घटनाक्रम है, ये होता है धरती से ज़्यादा ऊपर नहीं होता है इस प्रकार का जो बादल होता है, और तेज़ बारिश होती है इसमें, ये चीज़ें हैं इसमें। तो कुमुलो निम्बस के अंदर क्या होता है कि जो भी बादल जो होता है वो उसकी जो फॉर्मेशन है, जो लैंड एरिया है अपना, उससे बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं होती है, वो कम ऊंचाई पर होती है और इसके अंदर तेज़ बारिश होती है। ये हुआ क्यों ऐसा, मैं आपको बता चुका हूँ। ये भारत का दक्षिणी भाग है, अरब बंगाल की खाड़ी में जो लो डिप्रेशन क्रिएट हुआ था उसकी वजह से तेलंगाना, हैदराबाद में आपको पता है भीषण बारिश हुई थी, काफ़ी कुछ तबाही भी हुई वहाँ पे। अब ये यहाँ पे क्रॉस करता हुआ अरब सागर में पहुँच गया, यहाँ पर ये स्लो हुआ था लेकिन अरब सागर में फिर से इसने रफ्तार पकड़ ली और Rajasthan के जोधपुर में इसने बारिश करा दी बड़ी तेज, तो इसको बोला गया है कुमुलो निम्बस। तो इसका मतलब है यही कि ये तेज बारिश होती है इसके अंदर, तो जोधपुर के अंदर ऐसा देखा गया है। तो ये इससे संबंधी एक न्यूज़ है, देखते हैं आगे। पेज नंबर तीन में बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कपास की। तो खेतों में खुशियाँ हैं, कपास की अच्छा पैदावार हुई है। तो कपास की एक किस्म है, एक एक किस्म है नरमा कपास, इसका नाम है नरमा कपास, याद रखिएगा, पूछा गया एग्जाम के अंदर। तो गंगानगर में घड़साना क्षेत्र को कॉटन पट्टी के नाम से जाना जाता है, ये इस न्यूज़ में बताया गया है। घड़साना क्षेत्र है गंगानगर में, वहाँ पर कॉटन पट्टी के नाम से जाना जाता है, वहाँ पर कपास ज़्यादा पैदा की जाती है। तो मेरा आपसे प्रश्न ये है कि Rajasthan के अंदर सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन किस जिले में होता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो इस एरिया के अंदर बीटी कॉटन, यानी कि बीटी कॉटन क्या है, बेसिलस थुरिंगिजेनेसिस, इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, कई बार एग्जाम में पूछा पूछा भी गया है ये। तो बीटी कॉटन यहाँ पे उगाया गया है, तो इससे काफ़ी अच्छी पैदावार हो रही है, तो यहाँ पे लोग खुश हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। बीटी कॉटन में क्या होता है, ये जीएम क्रॉप होती है बीटी कॉटन, यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड, यानी कि उसको जेनेटिकली जेनेटिकली इस प्रकार से मॉडिफाइड कर दिया जाता है ताकि वो अच्छी पैदावार दे, उस पर जो जो कीट, जो उसमें टर्माइट्स होते हैं उनका आक्रमण ना हो उनके ऊपर, जिससे कि वो सेफ रहें, बचे रहें और अच्छी पैदावार देते रहें। तो इस प्रकार की डेवलप की जाती है फसल, जिसको हम जीएम क्रॉप बोलते हैं। यहाँ पर बीटी कॉटन इसको बोला गया है। तो ये आप समझ लीजिए, बीटी कॉटन का मतलब ये है बेसिकली जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप होती है ये, ताकि अच्छी पैदावार हो सके, ज़्यादा उत्पादन दे सकें। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आप मेरे, मैंने जो आपसे प्रश्न पूछा है कपास के बारे में, वो ज़रूर बताइएगा और नाम याद रखिएगा, नरमा कपास, कपास की एक किस्म है, ये आपको पता होना चाहिए। देखते हैं आगे, पेज नंबर छः पे बात की जा रही है लिंगानुपात से संबंधी एक यहाँ पे एडिटोरियल आया हुआ है ये। तो इसमें क्या बताया है कि 2011 में भारत का जो लिंग अनुपात था वो था 906, लेकिन 2018 में ये गिर गया है 899, जो कि एक चिंताजनक बात है भारत के अंदर लिंग अनुपात का गिरना, क्योंकि कई सारे प्रयास किए जा रहे हैं लिंग अनुपात को बढ़ाने के लिए, कई सारी योजनाएं पीएम मोदी साहब के द्वारा स्टार्ट की गई हैं इसके लिए बढ़ाने के लिए। तो अब यहाँ पर चैलेंजेस क्या थे भारत के सामने? भारत के सामने स्टार्टिंग में दो चैलेंजेस थे, अभी तो काफ़ी ज़्यादा सुधार हो गया है कि सबसे पहले पॉपुलेशन को कंट्रोल करना, दूसरा थी आईएमआर और एमएमआर को कंट्रोल करना, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट और maternally maternal mortality rate. Maternal mortality rate को एक लाख के बेसिस पर काउंट किया जाता है और आईएमआर इन्फेंट को किया जाता है एक हज़ार पर, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो जो दो चीज़ें हैं, जनसंख्या को कैसे कंट्रोल करना है, अभी जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है तो उसके लिए आ, सरकार प्रोग्राम लेके आ रही है, दो बच्चों की योजना लेकर आ रही है, तो इस प्रकार से जनसंख्या कंट्रोल करना है, प्लस एजुकेशन आ रही है साथ साथ, तो वो लोग समझ पा रहे हैं कि इससे क्या फ़ायदा है। अब जनसंख्या हम कंट्रोल कर रहे हैं, उसके साथ साथ आईएमआर एमएमआर को भी कंट्रोल करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा डेथ होती थी, उसके लिए हमने भी हेल्थ फैसिलिटी बढ़ाई है, तो उससे भी ये चीज़ें कंट्रोल में आ रही हैं। अदरवाइज आप उन्नीस सौ दशक जब बात करते हैं, भारत आज़ाद भी नहीं हुआ था उस समय, यदि आप देखेंगे आईएमआर और एमएमआर बहुत ज़्यादा होती थी, क्योंकि हमारे पास हेल्थ फैसिलिटी नहीं थी भारत के अंदर, लेकिन वो अभी हमने डेवलप कर ली है, शिक्षा का भी अच्छा खासा विकास हो रहा है, तो ये दोनों की दोनों चीज़ें कवर हो रही हैं। हम हम प्रयास कर रहे हैं कि हमारी जो जनसंख्या है वो भी कंट्रोल रहे, आईएमआर एमएमआर भी कंट्रोल रहे, ताकि नुकसान ना उठाना पड़े भारत को। अब इसमें एक होती है प्रजनन उम्र, यानी कि फर्टिलिटी एक एज होती है, उसको बताया गया पंद्रह से उनचास, ये आपको पता होना चाहिए। फर्टिलिटी की जो एज है उसकी रेंज है पंद्रह से लेकर उनचास वर्ष की उम्र तक फर्टिलिटी ज़्यादा होती है, तो ये एक उम्र है इसके लिए। अब भारत में एक टर्म आती है टीएफआर। टीएफआर क्या होती है? Total fertility rate. तो भारत में वर्तमान में 2.2 बताई गई है टोटल फर्टिलिटी रेट 2018 में। अगर ये 2.1 पर आ जाती है तो बताया जा रहा है कि भारत की जनसंख्या एक स्थिर लेवल पर आ जाएगी, एक स्टेबल जनसंख्या हो जाएगी भारत की, अगर ये 2.1 आ जाता है टीएफआर। तो इस, इन सभी के प्रयास चल रहे हैं टीएफआर को कंट्रोल में लाने के लिए, क्योंकि जनसंख्या एक बहुत बड़ी समस्या है। मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत के पास 130 करोड़ की आबादी है, तो उनके लिए कैसे चीज़ों का डिस्ट्रीब्यूशन करना है, अवेलेबिलिटी करानी है संसाधनों के लोगों के पास। यदि हम यूएसए से कंपेयर करें, उनकी तैंतीस पैंतीस करोड़ की आबादी है, तो सारे लोगों के पास सब कुछ समान रूप से, मतलब समान नहीं कह सकते, मतलब इक्विटेबल फॉर्म में है लोगों के पास, एटलीस्ट वो अपनी जीवन यापन अच्छे से कर पा रहे हैं। भारत में तो 30 करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं, उनके बेसिक एमिनिटीज नहीं है रहने को, कपड़ा, मकान, रोटी, इन सब की उनको मतलब जद्दोजहद करनी पड़ती है रोजाना उनको। तो ये सारी की सारी दिक्कतें हैं। तो कहीं ना कहीं पॉपुलेशन एक बहुत बड़ा इशू है भारत के सामने, मतलब एक बिग चैलेंज है। तो इसको डील करने के लिए ये प्रयास कर रहे हैं कि टीएफआर में कमी आनी चाहिए, वो आने के बाद हम अच्छे से प्रोग्रेस करेंगे और भारत एक अच्छा कंट्री निकल के आएगा, जो कि आप पहले देखेंगे। यदि यदि आप 2000 साल पहले भारत का रिकॉर्ड देखेंगे तो भारत क्या कंट्री था, कितना शानदार कंट्री था, सोने की चिड़िया ऐसे ही नहीं बोला गया है भारत को। तो वो सारी की सारी चीज़ें फिर से भारत के अंदर होने लग जाएंगी। तो ये इसमें बताया गया है कि सामाजिक विकृतियों की वजह से ऐसा हो रहा है कि ये जो लिंगानुपात है वो गिर गया है, 899 पर आ गया है 2018 में। तो ये सारे की सारी चीज़ें हैं। तो आप ये जरूर याद रखिएगा अभी कि 2011 में लिंगानुपात 906 बताया गया है, क्योंकि ये जो अभी है सेंसस के अकॉर्डिंग आपसे प्रश्न पूछा जाता है, क्योंकि अभी सेंसस 2021 में टाल दिया गया 2022 के लिए कोविड नाइन्टीन के कारण। तो 2011 का सेंसस के अकॉर्डिंग आपको पता होना चाहिए कि 906 है भारत में लिंगानुपात। देखते हैं आगे, पेज नंबर 7 पे बात की जा रही है। ये यहाँ पे बात कर रहे हैं कि महाभारत में भी जीन एडिटिंग की तकनीक थी, तो यहाँ पे एडिटोरियल में उन्होंने कुछ बताया किस प्रकार थी, कैसे थी। तो अभी वर्तमान में जीन एडिटिंग को लेकर के इंपॉर्टेंट क्या न्यूज़ बनती है, जीन एडिटिंग तकनीक, इस हेतु 2020 का रसायन का नोबेल दिया गया है दो लोगों को, दो महिलाएं हैं, इंपॉर्टेंट बात ये, इनका नाम है इमैनुअल और जेनिफर। इमैनुअल और जेनिफर को 2020 का रसायन का नोबेल दिया गया है। किस लिए दिया गया है? क्रिस्पर कास नाइन तकनीक, याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, जेनेटिक कैंची और अणु कैंची के नाम से जाना जाता है, यानी कि जेनेटिकली चेंजेस किए जाते हैं। मतलब कोई अगर बोलेगा आगे जाके, स्पेशली देखा जाए तो डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए चीज़ें की गई हैं। जैसे किसी को कैंसर के कैंसर प्रभावित कोई व्यक्ति है, बच्चा है, कोई भी है, तो वहाँ पर ये जीन एडिटिंग करके उस कैंसर वाले पार्ट को अलग निकाल देंगे सेल से, तो ये सारा कुछ है। लेकिन भावी जो आगे समय में देखा ये जा रहा है कि ऐसा भी हो सकता है कि किसी को किस प्रकार का बच्चा चाहिए, क्या डिज़ाइन चाहिए, वो भी यहाँ से निकल के आ सकता है। तो इस प्रकार की ये तकनीक है। तो यहाँ पे इसको अणु कैंची या जेनेटिक कैंची भी अगर आपसे प्रश्न में आता है तो आप समझ जाइए क्रिस्पर कास नाइन तकनीक की बात चल रही है कि इसको जेनेटिकली कैसे चेंज किया जाएगा चीज़ों को बेहतर करने के लिए, मतलब किसको क्या शक्ल देनी है, कैसे उसको बनाना है, कितना स्ट्रॉन्ग बनाना है, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर की जाएंगी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है और इसमें रसायन का नोबेल भी दिया गया है 2020 में, दोनों ही नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो जीन एडिटिंग तकनीक जिसे बोला जाता है, तो इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों फैक्ट। देखते हैं आगे, पेज नंबर नाइन पे बात की जा रही है, ये बात की जा रही है बंदरगाहों की। तो 12 बंदरगाहों पे कोल का जो इंपोर्ट है पच्चीस फीसदी घट गया है। ये सारी की सारी चीज़ें बताई इन्होंने। तो मैं आपको बता दूं कि भारत के अंदर जो मुख्य पोर्ट हैं वो तेरह पोर्ट हैं। तो मुख्य जो पोर्ट है भारत के, आपको पता, मैं बता चुका हूँ कि नौ राज्य हैं भारत के, तटीय राज्य जो हैं वहाँ पर ये तेरह पोर्ट हैं। अब जो मुख्य पोर्ट हैं ये केंद्र सरकार के कंट्रोल में आते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और जो छोटे जो पोर्ट हैं, दो सौ के लगभग जो छोटे पोर्ट हैं वो राज्य सरकार के कंट्रोल में आते हैं। जो जो स्टेट गवर्नमेंट हैं वहाँ पे ये उनके कंट्रोल में रहते हैं छोटे जो पोर्ट हैं। तो हम जो जो भी अपना इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं वो मेजर जो पोर्ट होते हैं हमारे, जो बड़े पोर्ट होते हैं वहीं से हमारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है। तो ये एक आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए इनके बारे में कि पोर्ट किस प्रकार से काम करते हैं, मतलब किसकी जुरिस्डिक्शन रहती है उनके ऊपर। पेज नंबर नाइन पर बात की जा रही है स्पोर्ट्स संबंधी न्यूज़ है यहाँ पे। तो एक Sheikh Russel international air rifle championship 2020 का आयोजन बांग्लादेश के अंदर हुआ है। तो ये आपको इसका आइडिया होना चाहिए। तो यहाँ पर भारत के निशानेबाज हैं एलावेनिल वलारीवान, एलावेनिल वलारीवान ये एक महिला है, इन्होंने स्वर्ण पदक जीत लिया है। इंपॉर्टेंट है, पूछा सकता है एग्जाम के अंदर क्योंकि महिला है ये। दूसरा है यहाँ पे शाहू तुषार माने, शाहू तुषार माने ने रजत पदक यहाँ पर जीता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ये आप देख सकते हैं एला वेनिल की फोटो यहाँ पर ये दी गई है। तो ये एक न्यूज़ कवर की गई है, इंटरनेशनल बन जाती है न्यूज़ ये, तो आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। महिलाएं इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया निशानेबाजी में, इसीलिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन जाती है। पेज नंबर दस से बात की जा रही है, ये क्या बात की जा रही है, अंतर्राष्ट्रीय मानव तस्करी मामले में एनआईए की चार्जशीट, यानी कि एनआईए इन्वॉल्व है, इंटरनेशनल जो जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है उससे संबंधित न्यूज़ है यहाँ पे। तो मैं आपको बता दूं एनआईए के संबंध में, एनआईए गठन 2009 में हुआ था। एनआईए एक सांविधिक निकाय यानी कि स्टैचुरी बॉडी है। 2008 में इसके लिए एक्ट लाया गया था। एनआईए गठन क्यों किया गया, इसकी जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि 2008 में मुंबई अटैक हुआ था, मुंबई टेरर अटैक आपको पता होगा 2008 में हुआ था। उसके बाद जरूरत पड़ी कि इस प्रकार की कोई संस्था हो जो इन चीज़ों से डील कर सके, तो वहाँ पे इस संस्था का गठन किया गया था और इसके लिए एक एक्ट पारित किया गया था। तो वहाँ से निकल के आई एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। अब 2019 में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में संशोधन किया गया और इसके क्षेत्राधिकार को यानी कि ज्यूरिसडिक्शन को बढ़ा दिया गया। इसमें कई सारी चीज़ों को शामिल कर लिया गया, जैसे कि मानव तस्करी भी इसके अंदर एक डाल दिया गया, इसीलिए यहाँ पे जांच कर रही है। तो आप और भी जो चीज़ें एक बार देख लीजिएगा क्या क्या संशोधन हुए हैं, अदरवाइज मैं एक प्रॉपर एक वीडियो इसी के ऊपर डेडिकेटेडली लेकर के आ जाऊँगा, तो वहाँ पर भी आपको बता दूंगा और अपने एंड से भी आप देख सकते हैं। देखते हैं आगे पेज नंबर दस से बात की जा रही है, ये ब्रह्मोस का समंदर में सफल परीक्षण कर दिया गया है। तो सबसे पहले मेरे दो प्रश्न यहाँ पे आपको मैं बता चुका हूँ। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल क्या होती, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है ये, मैं आपको बता चुका हूँ सुपरसोनिक क्या होती है, इसके बारे में बताइए, दो तीन बार बता चुका हूँ मैं। सुपरसोनिक वर्ड कैसे आया है, क्या है इसका मतलब। दूसरा आप मेरे को ये बताइए ब्रह्मोस जो नाम है वो कैसे मिलकर कैसे बना है ब्रह्मोस नाम, किन दो देशों के द्वारा ब्रह्मोस नाम को बनाया गया है, ये मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। दो प्रश्न आपके सामने। अब मैटर क्या है ये, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का अरब सागर में नौसेना के स्वदेशी स्टील्थ डिस्ट्रॉयर वॉरशिप, नौसेना का ये एक वॉरशिप है, इसका नाम है स्टील्थ डिस्ट्रॉयर, वहां से आईएनएस चेन्नई से सफलतापूर्ण परीक्षण किया गया है। ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पे। तो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल आपको बताना है, ब्रह्मोस भी बताना है आपको। मैं आपको बता देता हूँ स्टील्थ डिस्ट्रॉयर क्या है। स्टील्थ डिस्ट्रॉयर वो चीज़ होती है, ऐसा वॉरशिप जो कि रडार में नहीं आता दुश्मन की, यानी कि छुप जाता, दुश्मन इसको पकड़ नहीं सकता है, ये उसकी रडार में नहीं आएगा और ये अपने अटैक करता रहेगा दुश्मन के ऊपर। इसको बोलते हैं स्टील्थ डिस्ट्रॉयर तकनीक। तो स्टील्थ डिस्ट्रॉयर तकनीक बहुत ही इंपॉर्टेंट है समुद्र के अंदर, जो भारतीय नौसेना के पास है, वहाँ पर छुप कर वार किया जा सकता है। आप रडार में नहीं आओगे, दुश्मन देश की जो सेना है उनकी जो रडार लगी हुई उनकी आप सीमा, उनके रडार की आप कैच में नहीं आओगे, वो आपको कैच नहीं कर पाएगा। तो आप अपना काम बड़े आसान से करते रहोगे, उनका पता भी नहीं लगेगा कि आपकी ये कहाँ पे लगी हुई है वॉरशिप जो है आपकी, कहाँ से आप अटैक कर रहे हो। तो ये सारी की सारी चीज़ें मैंने जो आपसे प्रश्न पूछे हैं जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। पेज नंबर दस से बात की जा रही है अर्मेनिया और अजरबैजान। तो यहाँ पर बार बार कुछ ना कुछ इनका सीज फायर का ये उल्लंघन कर रहे हैं, बार बार कंट्रीज इसमें सहमति बनाने की कोशिश कर रही हैं। अर्मेनिया अजरबैजान बहुत ही इंटरनेशनली एक मुद्दा बन गया है इन दोनों के बीच। तो मेरे मेरा आपसे दो प्रश्न है, मैं इसको कई बार बता चुका हूँ। अर्मेनिया और अजरबैजान की कैपिटल बताइए कमेंट बॉक्स में, और इन दोनों के बीच कौन सा एरिया, उस एरिया का नाम बताइए जो कि विवादित है, अभी हाल ही में न्यूज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में भी है। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। यदि आप डिसलाइक करते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने डिसलाइक क्यों किया है। कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो भेज सकते हैं कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ धन्यवाद।